हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चैनल आज आपका हमाई चैनल में फिर से स्वागत है तो फ्रेंड्स उमीद है आप सब अच्छे होंगे तो चलिए आज हम फिर से फीजिक्स का नया चैप्टर लेकि आपके सामने आए हैं उमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो होंगी तो चलिए नया चैप्टर शुरू करते हैं हमारा नया चैप्टर है साउंड वाट इस साउंड हम आपको इसके फोर्मले और इसके बारे में डिटेल में बताएंगे पर डिटेल में बताने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट हैं कि आप हमारी वीडियो को लाइक कर डिजी शेर कर दीजे और कमेंट कर दीजियो अगर आप में से कोई हमारे चैनल पर नहीं है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे हैं को सब्सक्राइब करना ना भूले और सबसे बड़ीगार्स डिरूद करें क्योंकि बाल यागन पर फ्रैस्तर आपको प्रेस्ट चालिए ह रहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट बोल्ग को सुनेंगा तो जो सुनना होता है हमारे दुआरा बोला हुआ वह साउंड कहलाता है साउंड हीज है जो हम सुनते हैं नेक्स्ट बात करें वेव्स की तो वेव्स क्या होती है यह वेव इसे वाइब्रेटरी डिस्ट्रबैंस इन ए मीडियन विच कैरीज एनरजी फ्रों वन पॉइंट टू अनेदर विदाउट देयर बिंगे डियरेक्ट कॉंटेक्ट बिट्विन दा टू पॉइंट अगर टू पॉइंट के बीच में कोई वेव है और वेव हमारी बिना टचकर डिस्ट्रमेज करें हुए कोई इसमें एनरजी हो रही है तो वो हमारा पॉइंट कहलाएगा वेव तो चलिए देखते हैं आगे अग helping io तेक हeddिक ए लेक्टर मैगनेकि क्या होता इधिais आराल्सो ट्रेव थ्रो व्याइक्वर द्रेव किव कब करता है थरौ करता है व्यट्यू उनदर को ऌती हिस्ट सॉलिड लिक्विट और कैस इनित इन तीन स्टेजिश होती है स्पेड की अगर बात करें तो वह वेग्यूम में करती है और उसकी अगर वैल्य देखे तो तो टी इंड टू दी-पावर एट मीटर पर सेकेंड तो यह ओल लेडियेशन के अंदर आती है तो चलिए अब बात करते हैं मेकैनिकल वैव की अगर हम बात करें तो यह होती है दिखान नौ ट्रेवल थ्रो वैक्यूम यह वैक्यूम के अंदर ट्रेवल नहीं करती दे नीड मैटेरियल मीडियम फॉर दैम प्रोपैजिशन जिसकी वाटर वेवस स्ट्रिंग सांड जिसके अंदर आते हैं अगर मैकेनिकल वेवस के अगर पार्ट की बात करें तो ट्रांसवर्स वेवस और लॉम्निट्यूर्ण वेवस होती है तो हम देखेंगे कि इन दोनों के बारे में कि इन में क्या मैटर होता है और किस तरीकी से हम इसको समझ सकते हैं तो चलिए देखते हैं फर्स्ट पोइंट आपका दवेवस विच्ट ट कहलाती है अगर हम सेकंड पॉइंट की बात करें तो देखें दा साउंड वेवस इन एयर और लोगनी ट्यूनल वेवस अगर वेवस साउंड चलती है एयर में तो भी हमारी क्या कहलाती है लोंगी ट्यूनल वेवस कहलाती है देखें इस फीगर के ग्वारा हम आपको शो करेंगे यह जो डायग्राम है शो दा क्रेस्ट एंड रो ओफे ट्रांसफर्स वेवस देखें क्रेस्ट ए क्रेस्ट सी और यह एक थ्रो बी एंड रो डी तो देखें ए एंड और दी आर दा थो तो आपने देखा कि एक ट्रांसफर्स वेवस किस तरीके से शो और यह इसमें तो चलिए अपने नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं देखें नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वेवलेंट दा मिनीमम डिस्टेंस इन वीचे साउंड वेव डिपीट इटसेल्फ इस काल्ड इट्स वेवलेंट वेवलेंट क्या होती है आप देखें एक पिक्टर दिखाई होई है वेवलेंट आपको इदर दिख रही है कोई अधिकर ब्लास को करेंगे तो देखें आगे कि है में और फ्राइट नोमेडर करें तो तोким एका आगे तो चलिए आगे चलते हैं देखिए यह फीगर है आपको हमें एम्प्लीट्यूड बताना है क्या होता है मैक्सिमम डिस्प्लेस्मेंट ओफ दा पार्टिकल्स ओफ दा मीरियन फॉर्म देयर ओरिजनल अंडिस्टर्ड पोजिशन जब इक पोजिशन दिखाई जा रही आपको वेवस की यह जो बीच की है बीपी जो डॉट की द्वारा में शो कि आए यह एक एम्प्लीट्यूड होता है इस तरीके से आप जल्दी समझ पाएंगे वैनी वेव पासीज थो दा मीडियन इसकाल्ड एम्प्लीट्यूड ओफ दा वेवस एक वेवस का जो मीडियन का है पा एक अगर बात करें तो इसका ऑसाई में यह बीटर को ही शो यह लिए सब्सक्राइब देखिए अगला टॉपिक है हमारा टाइम प्रिएट को आप इस तरीके से भी इसको बोल सकते हैं अगर हम दिनोट की बात करें की टाइम को किसे डिनोट करते हैं से आप यह सब जानते हैं और ask जरूरी होता इस कई सेंगी होता है तो चलिए अगला टौपिक देखते हैं हमारा फ्रीक्वेंसी देखी फ्रीक्वेंसी क्या होते हैоны नंबर ओऊप्टीнев यह है उस्चर झाट करने की लिए तो प्रोड्यूस करते बूलते हैं हुआ इस तरीके तो चलिए बाते हैं वेलो सिटी आपकी देखिए दा डिस्टैंस ट्रेवल बाई वेली इन one second is called velocity of the wave. वो velocity के रिलाती है जो distance traveled होती है एक वेव के द्वारा एक second में तो देखिए डिनोट किससे करते हैं वी से दिनोट करते हैं अगर ऐसा unit की बाथ करें तो km per second या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं मिटर पर second inverse देखिए इस तरीके से तो चलिए नेक्स टोपिक पे देखते हैं पहले इसका फोर्मुला बता देंगे जो आपको नुमेरिकल में हेल्प करेगा वी इस इक्वल टू डी अपॉन टी जहां पर डी हमारी डिस्टेंस है और टी हमारा टाइम है तो देखिए वी इस इक्वल टू मियू इंटू हम संट की बात करें तो टू टाइबस की सान्ड लारी वल सांड इंटू अरिवल साउंड कोन से होती है जो हम सुन सकते हैं और इनॉरि उनेकल संट कोन स्कते हैं जो हम सुन नहीं सकते नहीं हैं 20 HR से लेकर 20 KHz तक होती है। इसमें हम ये भी बहुत सकते हैं। इसे हम SONIC SOUND भी कह सकते हैं। Next अगर हम बात करें, जिसस साउंड को हम सुनने ही सकते, उसे हम Ultrasonic Sound कहते हैं। और इसकी हम आपको एNING staじ2 के बारे में बताएंगे, Ultrasonic Sound में कितनी application होती हैं। किस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं देखिए Applications of Ultrasonic Sound Ultrasonic Sound के अगर हम बात करें कि Ultrasonic Sound में क्या होता है एक बैठ है बैठ है इस तरीके से किसी anh insect के साथ attract कर रहा है तो इसमें जो function हो रहे हैं ultrasonic से वज़े से हो रहे हैं और यह अपनी तरफ इसको आकरशित कर रहा है इस तरीके से ये दोनों एक दूसरे के कॉंटेक्ट में है तो डिस्टेंस डीवन एंड डीटू होगी तो चलिए सेकेंड है इसका सोनर सिस्टम देखिए 2nd topic है आपका sonar system, what is sonar system, अगर sonar system हम आपको बताएं कि sonar system होता क्या है, यह एक ऐसी solar system एक ऐसा यंतर होता है जो पानी के अंदर location के लिए काम आता है, समझ रहें अगर इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो क्या होता है एस ओ से मिंस आप समझ सकते हैं साउंड एन ने से मतलब निविगेशन और फॉर रेंजिंग इस तरीके से हम इसे समझा सकते हैं तो देखें कि देखें सोनर सिस्टम आपीष इस फीगर करों समझ सकते हैं स्वहर सिस्टम क्या होता इधर यहां पे ठाटर है यहारा वाटर दिखाये गया है और इधर आपको जोनर दिख्राइब जाए यह एक जोनर है और इधर आप देख सकते हैं और रिसीवर दिखाये गये हैं और लास्ट you दिखोने के यह फोल्ज्च और यह recycling एल्टर सांट जाँड फर्सीन ओटम उफ सी फिर सब्सक्राइब देखने के लिए हम यूज करते हैं सोनर सिस्टम का तो चलिए नेक्स टॉपिक पर चलते हैं देखिए स्पीड ओफ सांग के होती है इस तरीके से लिक्विड और गैस इस रूप में होती है अगर हम स्पेड की बात करें एयर में तो जीरो डिग्री सेंटिग् ुज हम करें पर देखिए सिकी वैल्यों क्यों होती है 332 मीटर पर समय और अगा हम ताएं हम940 अ AND तो आपने देखा 0 degree centigrade पर क्या होती है और room temperature पर क्या होती है देखिए अगर all formula की बात करें हम sound के तो देखिए एक sound इधर से हो रही है आवाज आरी इधर से तो एक इधर listener है और अगा महारी d यानि distance इधर है तो हमारी speed का formula क्या होता है speed v is equal to d upon t और अगर हम इसकी SI unit की बात के तो meter per second उमीद है आपको इधर पसंद आ रही होगी लाज तक देखते रहे और अगर आप हमारी चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए reflection of sound देखते हैं अगर हमारी distance जबल हो जाती है तो speed का formula हमारा थोड़ा सा change हो जाता है v is equal to d हमारी 2d हो जाएगी और time हमारा same रहेगा तो v is equal to 2d upon t यह आपको numerical में formula बहुत help करेंगे उमीद है आप सब को ये video पसंद आ रही होगी तो चलिए next formula पर चलते है into lambda v is equal to new into lambda आपको formula secondary यह भी आपको numerical में help करेंगे जब आप question करेंगे next आपका t is equal to 1 upon new यह को इस तरीके से भी बोल सकते है new is equal to 1 upon t new is equal to new into lambda और new is equal to होता है हमारा 1 upon t तो v is equal to new lambda is equal to इसमें value रख देंगे तो lambda upon t की value आगी तो उमीद है आप सब को ये video पसंद आ रही होगी thanks for watching my video